जीवन में जब दुख और कठिनाईयां आती हैं तो भगवान श्री कृष्ण की शिक्षाएं हमें सहारा और मार्ग दर्शन प्रदान कर सकती हैं। श्रीमत भगवद गीता में श्री कृष्ण ने अर्जुन को कई महत्वपूर्ण बातें सिखाई जो आज भी हमारे जीवन में अत्यधिक प्रासंगिक हैं। यदि आप जीवन में दुख महसूस कर रहे हैं तो श्री कृष्ण की ये बातें आपको सुकून और प्रेरणा दे सकती हैं। समता भाव रखो। श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा सुख दुख, लाब हानी, जय पराजय को समान भाव से स्विकार करो। जीवन में सुख और दुख दोनों ही आते हैं। श्री कृष्ण हमें सिखाते हैं कि हमें दोनों स्थितियों में संतुलित रहना चाहिए। जैसे हम सुख के समय खुश होते हैं, वैसे ही दुख के समय हमें धैरे रखना चाहिए। दुख स्थाई नहीं है, यह भी एक दिन समाप्थ हो लेकिन उसे फल की चिंता नहीं करनी चाहिए। जीवन में दुख तब आता है जब हम अपने कर्मों के परिणाम के बारे में चिंतित होते हैं। कृष्ण हमें सिखाते हैं कि हमें सिर्फ अपने कर्मों पर ध्यान देना चाहिए और परिणाम की चिंता छोड़ देनी चाहिए फल तो भगवान के हाथ में हैं और वही उचित समय पर हमें वह देंगे अस्थाई जगत को समझो श्री कृष्ण ने कहा यह संसार अस्थाई औ अश्वान है यहां कुछ भी स्थाई नहीं है इसलिए हमें भौतिक सुख दुख से उपर उठकर आत्मा के स्थाईत्व पर ध्यान के इंद्रित करना चाहिए आत्मा अमर है श्री कृष्ण ने कहा न आत्मा का जन्म होता है नम्रित्यू आत्मा अमर और अविनाशी है हम जिस दुख का अनुभव करते हैं वह शरीर और भौतिक दुनिया से जुड़ा होता है श्री कृष्ण हमें सिखाते हैं कि आत्मा अमर है और किसी भी परिस्थिती में उसका नाश नहीं होता जब हम इस सत्य को समझते हैं तो जीवन की कठिनाईयां हमें कम प्रभावित करत क्योंकि हम जानते हैं कि आत्मा अमर है और यह संसार एक अस्थाई यात्रा है अपने करतव्यों का पालन करो श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा अपने धर्म करतव्य का पालन करो चाहे वह कितना भी कठिन क्यों नहों जीवन में दुख और चुनौतियां वाती हैं लेकि कठिनाईयां हमारे जीवन का हिस्सा है लेकिन हमारा करतव्य उन्हें सहन करते हुए आगे बढ़ना है भगवान पर भरोसा रखो श्री कृष्ण कहते हैं जो भी भक्त श्रद्धा और विश्वास के साथ मेरी शरण में आता है मैं उसकी हर परेशानी का हल कर देता हूँ कृष्ण हमें सिखाते हैं कि यदि हम पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ भगवान की शरण में जाते हैं तो वह हमें सभी दुखों से मुक्ति दिलाते हैं जीवन में जब भी कठिन समय आता है हमें भगवान पर भरोसा रखना चाहिए और अपनी समस्याओं को उनक के सामने समर्पित कर देना चाहिए समर्पन का महत्व श्री कृष्ण ने कहा सब धर्मों को त्याग कर सिर्फ मेरी शरण में आओ मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूंगा कृष्ण हमें सिखाते हैं कि जब हम जीवन के सभी बंधनों और परेशानियों से मुक्त ह होना चाहते हैं तो हमें पूर्ण समर्पन के साथ उनकी शरण में जाना चाहिए दुख और कठिनाईयों का हल उनके चरणों में समर्पन में है जब हम उनके प्रतिसमर्पित हो जाते हैं तो वे हमारी सारी समस्याओं को हल कर देते धैर्य और सहनशीलता अपनाओ श्री कृष्ण ने कहा जो व्यक्ति धैर्य और सहनशीलता के साथ हर परिस्थिती का सामना करता है वह सच्चा योगी है जीवन में दुख और कठिनाईयां सहनशीलता और धैर्य की परीक्षा होती है कृष्ण हमें सिखाते हैं कि हमें हर स्थिती में धैर्य और सहनशीलता बनाए रखनी चाहिए कठिनाईयां अवस्थाई हैं लेकिन धैर्य और सहनशीलता से हम उनका सामना कर सकते हैं और अंततह सफलता प्राप्त कर सकते हैं मन को नियंत्रित करो श्रीकृष्ण ने कहा, मनुष्य का मन उसके सब से बड़े शत्रु और मित्र दोनों हो सकता है, दुख का मुख्य कारण हमारा मन होता है। जब हमारा मन अस्थिर होता है, तो हम दुख और पीड़ा का अनुभव करते हैं। कृष्ण हमें सिखाते हैं कि मन को नियंत्रित करके हम जीवन में शान्ती और स्थिर्टा प्राप्त कर सकते हैं। योग और ध्यान के माध्यम से मन को नियंत्रित करने की शिक्षा देते हुए श्री कृष्ण हमें आंतरिक शान्ती का मार्ग दिखाते हैं। श्री कृष्ण की शिक्षाएं हमें यह सिखाती हैं कि जीवन में दुख और कठिनाईयां अनिवार्य हैं लेकिन उनके साथ जीने और उन्हें समझने का सही तरीका भी है जब हम इन शिक्षाओं का पालन करते हैं तो हमें सच्ची शान्ती और संतोष प्राप्त होता है जीवन में दुख के समय श्री कृष्ण की ये बातें सुनें और उनका पालन करें इस से हमें आत्मिक बल मिलेगा और हम जीवन की चुनोतियों का सामना धैर्य और संतुलन से कर सकेंगे महाभारत के युद्ध के दौरान कर्ण और श्री कृष्ण के बीच समवाद एक अत्यंत महत्वपूर्ण और भावनात्मक प्रसंग है यह समवाद उस समय होता है जब कर्ण और अर्जुन के बीच होने वाले निरनायक युद्ध से पहले श्री कृष्ण कर्ण के पास जाते हैं और उसे अपनी वास्तविक पहचान और धर्म के प्रती उसकी जिम्मेदारी के बारे में बताते हैं यह समवाद कई नैतिक आध्यात्मिक और व्यक्तिकत स्तरों पर गहन भावनाओं को व्यक्त करता है कर्ण और कृष्ण का यह समवाद महाभारत की उन घटनाओं में से एक है जो कर्ण के चरित्र की महानता संघर्ष और अंतरद्वन्व को उजागर करता है कर्ण को जीवन भर उसकी जाती और जन्म के आधार पर तिरसकार मिला उसे हमेशा सूत पुत्र कहकर अपमानित किया गया जबकि असल में कर्ण पांडवों की माता कुंती का पुत्र था कर्ण का जन्म सूर्यदेव के आशीरवाद से हुआ था और जन्म के समय उसे दिव्य कवच और कुंडल प्राप्त हुए थे जो उसे अजेय बनाते थे लेकिन कुंती ने उसे जन्म के तुरंत बाद नदी में छोड़ दिया और उसे एक सारथी अधिरत और उसकी पतनी राधा ने अपनाया इस बात को केवल कुंती और भगवान कृष्ण जानते थे कि कर्ण पांडवों का सबसे बड़ा भाई है जब महा भारत का युद्ध प्रारंब होने वाला था तो कृष्ण ने यह निर्णय किया कि कर्ण को उसकी सच्चाई बतानी चाहिए और उसे पांडवों के पक्ष में आने के लिए प्रेरित करना चाहिए जब महा भारत का युद्ध शुरू होने वाला था उस समय श्रीकृष्ण कर्ण के पास जाते हैं असली पहचान बताते हैं और उसे यह बताने का प्रयास करते हैं कि वह पांडवों का सबसे बड़ा भाई है यहां श्रीकृष्ण और कर्ण के बीच होने वाले समवाद का विस्तृत वर्णन प्रस्तुत है शिक्रिष्ण जानते थे कि कर्ण महा भारत युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है और उसकी अजेयता अरजुन के लिए बड़ा खत्रा थी इसलिए युद्ध शुरू होने से पहले शिक्रिष्ण ने कर्ण से मुलाकात करने का निर्णे लिया हे कर्ण तुम जो जीवन भर एक सूत पुत्र के रूप में अपमान सहते आये हो वह वास्तविक्ता नहीं है, तुम जन्म से एक सूत पुत्र नहीं, बलकि एक क्षत्रिय हो, तुम कुंती के पुत्र हो और इस प्रकार पांडवों के सबसे बड़े भाई हो, तुम्हारे पिता सूरदेव हैं, और तुम्हारा जन्म एक विशेश उद्देश्य के लिए हे केशव, तुमने जो मुझे मेरे जन्म की सच्चाई बताई, वो मेरे लिए सम्मान की बात है, लेकिन मैं आज भी वही कर्ण हूँ, जिसने अपने जीवन का हरक्षण, संगर्ष और अपमान में जिया है, मुझे दुर्योधन ने अंगराज का सम्मान दिया, जब किसी न मुझे अपनाने से इंकार कर दिया, मुझे उसकी मित्रता और उपकार का रणी हूँ, श्री कृष्ण कर्ण से कहते हैं, कर्ण तुम स्वभाव से एक धर्मात्मा हो और तुम्हारा जन्म महान कारियों के लिए हुआ है, तुम्हें यह समझना चाहिए कि दुर्योधन अध अधर्म के मार्ग पर चल रहा है, तुम पांडवों के सबसे बड़े भाई हो और धर्म का मार्ग तुम्हारे लिए सबसे सही है, तुम युधिष्ठिर के स्थान पर राजा बन सकते हो और धर्म के अनुसार राज्य का संचालन कर सकते हो, लेकिन कर्ण ने श्री कृष्ण के इस प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया उन्होंने कहा हे कृष्ण मैं जानता हूँ कि धर्म और अधर्म का फर्क क्या है मैं यह भी जानता हूँ कि पांडवों का पक्ष धर्म का है लेकिन मैं उस व्यक्ति के साथ खड़ा हूँ जिसने मुझे सम्मान दिया जो मेरे अपमान के समय मेरा मित्र बना मैं दुर्योधन का उपकार कभी नहीं भूल सकता वह अधर्म के मार्ग पर हो सकता है लेकिन मैं उसके प्रतिवफादार हूँ और उसकी और से लड़ना मेरा कर्तव्य है श्री कृष्ण ने कर्ण को समझाने की बहुत कोशिश की कि वह अपने भाईयों के साथ मिलकर युद्ध में शामिल हो जाए लेकिन कर्ण ने अपनी वफादारी को प्राथमिक्ता दी कर्ण ने कहा कृष्ण अगर आज मैं तुम्हारी बात मानकर पांडवों के साथ खड़ा हो भी जाऊं तो क्या यह न्याय संगत होगा दुर्योधन ने जब मुझे तिरस्कृत और अपमानित महसूस किया तब मुझे अंगराज बनाया उसने मुझे वह सम्मान दिया जो मुझे कभी नहीं मिला मैं उसकी मित्रता और विश्वास को तोड़ कर पांडवों के साथ नहीं जा सकता कर्ण ने ये भी कहा कि वह हमेशा से एक योध्धा की तरह सम्मानित जीवन जीना चाहता था और अब वह एक योध्धा की तरह मरना चाहता मुझे पता है कि मैं अर्जुन ही मुझे मारेगा लेकिन मैं अपने धर्म और वफादारी को कभी नहीं छोड़ूंगा कृष्ण का कर्ण को अंतिम सलाह श्री कृष्ण ने कर्ण को बहुत समझाया कि वह अपने जीवन के संघर्ष और अपमान से उपर उठकर अपने भाईयों का साथ दे लेकिन कर्ण अपने निर्णय पर अडिग रहे श्री कृष्ण ने अंततह कहा कर्ण तुम्हारा हृदय महान है और तुम्हारा त्याग अध्वितीय है मैं तुम्हारे निर्णय का सम्मान करता हूँ लेकिन याद रखना कि युद्ध में जो भी होगा वह तुम्हारे कर्मों का परिणाम होगा तुम्हारे पास धर्म का मार्ग अपनाने का अवसर था और तुमने उसे ठुकरा दिया श्री कृष्ण के इस समवाद के बाद भी कर्ण अपने मार्ग से नहीं हटे उन्होंने धर्म के मार्ग को स्विकार करने की बजाए अपनी मित्रता और वफादारी को प्राथमिक्ता दी कर्ण जानते थे कि वे अधर्म के पक्ष में खड़े हैं लेकिन उन्होंने अपने जीवन के सिध्धान्तों को तोड़ने से मना कर दिया कर्ण की यह द्रिड़ता और त्याग उन्हें महाभारत के सबसे अध्वितिये पात्रों में से एक बनाती है उन्होंने अपने जीवन भर संगर्ष किया अपमान सहा लेकिन कभी भी अपने आदर्शों और मित्रता के प्रती बेईमानी नहीं की यहीं पर उनका चरित्र नायकत्व को छूता है क्योंकि उन्होंने अपनी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए अपने कर्तव्यों का पालन किया भले ही अंत में उनकी हार सुनिश्चित थी कर्ण और श्रीकृष्ण के इस समवाद से हमें कई महत्वपूर्ण बातें सीखने को मिलती हैं सबसे पहले यह समवाद हमें यह सिखाता है कि जीवन में नैतिक्ता और धर्म का पालन करना कितना महत्वपूर्ण है श्री कृष्ण कर्ण को धर्म का मार्ग दिखाने का प्रयास करते हैं लेकिन कर्ण अपनी वफादारी के कारण उस मार्ग को नहीं अपनाते कर्ण का यह निर्णय दर्शाता है कि हमारे जीवन के मूल्य और सिध्धान्त हमें किस दिशा में ले जाते हैं कर्ण ने अपने जीवन में कई कठिनाईयों का सामना किया लेकिन उन्होंने कभी भी अपने सिध्धान्तों को नहीं छोड़ा। उनके जीवन का यह अंतरद्वन्द्व हमें यह सिखाता है कि जीवन में हमेशा धर्म और न्याय का पालन करना चाहिए चाहे परिस्थितियाओं कैसी भी हो। कर्ण की महानता उनके संघर्ष, त्याग और वफादारी में निहित है। वे जानते थे कि उनका निर्णय उन्हें मृत्यू की ओर ले जाएगा, फिर भी उन्होंने अपने मित्र और सिध्धानतों को नहीं छोड़ा। यही कर्ण की महानता है और यही कारण है कि वे महाभारत के सबसे प्रेरणा दायक पात्रों में से एक हैं। मित्रों आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करें। इस वीडियो को अपने प्रियजनों के साथ अवश्य शेयर कीजिए और कमेंट में जय श्री राधे कृष्ण लिखना ना भूलें। झाल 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 विशेश रूप से अपने चीर हरन के समय झाल एक स्थाई घ्रिणा पैदा कर दी थी